Hello everyone, I hope everybody is well. कुछ अपडेट है जॉब रिलेटेड और इस वीडियो में हम पूरा एजम्पशन करेंगे कि primary के नोटिफिकेशन के बारे में और एग्ज़ाम कब कंडक्ट कर सकता है। कुछ लोग बोल रहे थे कि अब एग्ज़ाम दे के क्या फ़ायदा, ये लोग रिक्रूट तो नहीं करेंगे ना इलेक्शन से पहले। हाँ, ये बात सच है कि ये लोग इलेक्शन से पहले रिक्रूट नहीं करेंगे, ये बात सबको पता है। पर एग्ज़ाम अच्छी तरह से इसलिए देना है क्योंकि सब लोगों का उम्र बढ़ रहा है। हो सकता है आज से दो या तीन साल बाद पढ़ाई करने की कोई मूड नहीं रहे या फिर कोई पार्ट टाइम जॉब करना पड़े, जिसके चलते अगली बार ठीक से प्रिपरेशन नहीं ले सकेंगे आप। और ये हमारा फील्ड है और इस फील्ड में हम अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं, इसलिए होप मत छोड़ो। और मैं ये तो कहूँगा कि primary TET पर फोकस करके उस टॉपिक को अच्छी तरह से पढ़ो जो टॉपिक आदर्श एग्ज़ाम में भी काम में आए, ताकि आप आदर्श एग्ज़ाम में भी चांस ले सको। एक न्यूज़ है सबके लिए कि psc द्वारा group D, group C, group B में 33,000 स्टाफ को लिया जाएगा और इसका नोटिफिकेशन अगले पाँच से दस दिन के अंदर पब्लिश किया जाएगा। इस vacancy को स्टाफ सिलेक्शन द्वारा लेने वाला था बहुत पहले, पर 2018 से स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड को तोड़कर सब कुछ psc के हाथ छोड़ दिया गया है, इसलिए ये psc द्वारा लिया जाएगा। अगर psc पाँच से दस दिन के अंदर नोटिफिकेशन पब्लिश करता है तो मोस्ट प्रोबेबली primary TET का नोटिफिकेशन अगले एक महीने के अंदर पब्लिश कर देगा गवर्नमेंट। मोस्ट प्रोबेबली सितंबर की लास्ट वीक या फिर अक्टूबर की फर्स्ट वीक तक आप लोगों का नोटिफिकेशन पब्लिश हो जाएगा। और अगर एग्ज़ाम की बात करें तो पेंडेमिक जिस तरह से चल रहा है ये दो या फिर तीन महीने के अंदर रोकने वाला नहीं है और तीन महीने के बाद भी स्कूल्स प्रॉपरली नहीं खुलेंगे जहाँ पर स्टाफ की कमी दिखेगा, क्योंकि कोई कोई स्टाफ घर से बहुत दूर नौकरी करता है। और ये एग्ज़ाम ऑफलाइन में लिया जाएगा एमसीक्यू टाइप, तो दिसंबर के पंद्रह तारीख से पहले एग्ज़ाम लेना आई थिंक इम्पॉसिबल। और फिर psc का बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो सितंबर या फिर अक्टूबर में होने वाला था, सारे एग्ज़ाम का शेड्यूल दिसंबर या फिर जनवरी में सिलेक्ट किया जाएगा। और अगर गवर्नमेंट शेड्यूल का स्टाइल चेंज करें, जैसे कि जॉब्स का हर एग्ज़ाम संडे या फिर सैटरडे को लिया जाता है, इसको अगर चेंज करें तो मोस्ट प्रोबेबली एग्ज़ाम जनवरी के फर्स्ट वीक में होगा या फिर दिसंबर में भी हो सकता है। और अगर रिज़ल्ट की बात करें तो आई थिंक पिछले चार पाँच सालों से एग्ज़ाम नहीं होने की वजह से कुछ ज़्यादा ही कैंडिडेट एग्ज़ाम अटेंड करेंगे। और इलेक्शन होगा अप्रैल में, तो इलेक्शन से पहले रिज़ल्ट आउट होना इसका पॉसिबिलिटी ना के बराबर है। अब मैं सबके लिए कुछ बात कहूँगा। देखो, शिक्षा एक ऐसी चीज़ है जिसमें इंस्टेंट कोई प्रॉफिट नहीं मिलता है और लॉन्ग टाइम में भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलेंगे इसका कोई गारंटी नहीं है।
अब जिस तरह से 10 साल से टीचर रिक्रूट नहीं हो रहा है गवर्नमेंट स्कूल में, अब हर पेरेंट्स बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल से ज़्यादा प्राइवेट स्कूल में एडमिशन करवाने का प्रेफर ज़्यादा कर रहा है। इसमें हो क्या रहा है, गवर्नमेंट में बच्चे कम होते रहे हैं दिन ब दिन, और बंगाल जैसी स्टेट में 40 परसेंट लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे बिलोंग करते हैं और 20 परसेंट लोग रिच फैमिली में बिलोंग करते हैं और बाकी 40 परसेंट लोग बीच में फंसे हुए हैं, जिसका मंथली इनकम पंद्रह हज़ार से भी नीचे है। अब जिस तरह से गवर्नमेंट स्कूल में बच्चे कम हो रहे हैं क्योंकि टीचर नहीं है, ऑब्वियसली कौन एडमिट करवाएगा अपने बच्चे को फ्यूचर बर्बाद करने के लिए। इसमें लॉन्ग टाइम बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। पहले तो स्टूडेंट के कमी की वजह से ज़्यादा टीचर रिक्रूट नहीं होंगे, मतलब कि अनएम्प्लॉयमेंट। दूसरा, पूरा एजुकेशन सिस्टम प्राइवेटाइजेशन में बदल जाएंगे, जबकि जॉब उसको ही मिलेगा जो लोग प्राइवेट स्कूल की ओनर के रिलेटिव हैं, और ये कंटिन्यूअसली डिक्रीज होता रहेगा, जिसमें मिडिल क्लास वाले भी अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में एडमिट करवाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। अब सोचो, जिसका सैलरी पंद्रह हज़ार है पर मंथ और अपने एक बच्चे के लिए महीने में बारह हज़ार खर्च करना पड़े, और ट्यूशन के बारे में तो हम बात ही नहीं करेंगे, उसको हम छोड़ ही देते हैं, तो बाकी बचे तीन हज़ार। इस तीन हज़ार रुपया से उसकी फैमिली को पूरा महीना सर्वाइव करना पड़ेगा। और पुअर फैमिली की बात तो हम छोड़ ही देते हैं, वो लोग तो अपने बच्चे को पढ़ाई ही नहीं करवाएंगे। और मिडिल क्लास वाले भी अपनी ज़िंदगी की हर सुख त्याग करके बच्चे को पढ़ाएंगे, शायद कोई कोई बीच रास्ते में ही अपने बच्चे को पढ़ाना बंद कर दे। और जो लोग पढ़ाएंगे उनका सब कुछ जा चुका होगा बच्चे के पढ़ाई के लिए। और रही दूसरी जॉब की बात, तो इसको अचीव करने के लिए भी पढ़ना ज़रूरी है, डिग्री ज़रूरी है। और अगर आप पढ़ाई नहीं करेंगे तो जॉब कैसे मिलेगा? मतलब कि वो लोग अपना खुशी की ज़िंदगी जी सकेंगे जिसके पास पहले से ही पैसा है, और वो लोग जिसके पास पैसा नहीं है उनके लिए एजुकेशन भी नहीं है, कोई ज़िंदगी नहीं है। दुकानदार का बेटा दुकानदार, जमादार का बेटा जमादार, फार्मर का बेटा फार्मर, बस ऐसे ही चलता रहेगा। और अगर आप लोग सोच रहे हो कि अगर ये सरकार चले जाएंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, मैं एक सच बात बोलूँ, आप लोग गलत सोच रहे हो। ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चलेगा, क्योंकि इनमें से गवर्नमेंट को प्रॉफिट होता है, प्राइवेटाइजेशन से गवर्नमेंट को प्रॉफिट होता है, बहुत सारे टैक्स वसूल करते हैं प्राइवेट सेक्टर से, ऊपर से एक्सपेंडिचर भी कम है। कोई भी गवर्नमेंट इसको बंद नहीं करेंगे, ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चलेगा। आप लोग शायद बच जाओगे इस प्रॉब्लम से क्योंकि आप लोगों को जॉब मिल जाएगा, पर अपने बच्चे के फ्यूचर के बारे में सोचो। आप लोगों की सैलरी जितनी बढ़ेगी, प्राइवेट स्कूल का रेट उतना ही बढ़ेगा। पैसा नहीं, शिक्षा नहीं।
इसमें हमारा बंगाल एक ट्रैप में फंस जाएगा, शायद बंगाल ही नहीं पूरा इंडिया इस ट्रैप में फंस सकता है। तो मैं बस ये कहूँगा कि इससे मुंह मत मोड़ो, फ्यूचर को बर्बाद मत करो, चाहे किसी भी तरह की प्रोटेस्ट करो ताकि सबको पता चले कि एजुकेशन से बढ़कर कुछ भी नहीं है। और लोग रोड ख़राब होने से स्ट्राइक लगाते हैं और 10 साल से प्लान करके बंगाल को ख़त्म करने की प्रयास कर रहे हैं और हम लोग कुछ नहीं कर सकते। So that's all for today. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा पहले तो सब्सक्राइब करो, उसके बाद लाइक करो, शेयर करो और अगर आपके दिमाग में कुछ आइडिया आए तो नीचे कमेंट करो। Thank you for watching, take care.